क्या स्पर्म काउंट सिर्फ अपनी फर्टिलिटी का इंडिकेटर है या कुछ उससे ज़्यादा? दोस्तों, आज बात करते हैं male fertility की या male infertility की। मैं हूं doctor Manisha Mehta, Apex hospital Sirsa, Haryana, India से। आज मैं आपके साथ बहुत सारे फैक्ट्स शेयर करने वाली हूँ। सबसे पहली बात कि खाली स्पर्म काउंट एक इंडिकेटर फर्टिलिटी का नहीं है। जिन लोगों का स्पर्म काउंट और मोटिलिटी ज़्यादा अच्छी होती है वो लंबी उम्र जीते हैं और उनको बीमारियां होने के चांसेस उन लोगों से कम होते हैं जिनमें ये प्रॉब्लम्स ज़्यादा हैं। तो क्या करें और कैसे करें कि अपने स्पर्म काउंट और मोटिलिटी को हमेशा अच्छा रखें? तो सबसे पहली बात, आ, मैं एक इनफर्टिलिटी स्पेशलिस्ट हूँ और मेरे पास हर किस्म के मेल्स अपनी रिपोर्ट्स के साथ आते हैं। एक बड़ा सरप्राइजिंग फैक्ट है कि एक एल्डरली मेल का स्पर्म काउंट चांसेस कि वो ज़्यादा अच्छा होगा बहुत लाइकली है दैन यंग मेल के। तो क्या ऐसे कारण हैं जिसकी वजह से यंगस्टर्स में या यंग जनरेशन में काउंट और मोटिलिटी कम हो रही है? कुछ इसके ऊपर चर्चा करते हैं। जितना ज़्यादा हम मोबाइल यूज़ करते हैं या जितना ज़्यादा स्क्रीन टाइम करते हैं उतना ही स्पर्म काउंट और मोटिलिटी हार्म होती है, यानी इन्वर्सली प्रोपोर्शनल है। तो अगर आपको लग रहा है कि आपका काउंट या मोटिलिटी कम है तो धीरे धीरे करके अपना स्क्रीन टाइम घटाएं। क्या आपको पता है कि प्लास्टिकॉइड्स यानी बिट्स ऑफ प्लास्टिक्स सीमेन में और इवन टेस्टिकुलर सैंपल्स में भी पाए जा रहे हैं? तो जितना हो सके प्लास्टिक्स को अपनी लाइफ से दूर करें। पानी पीने के लिए भी ग्लास या स्टील बॉटल का इस्तेमाल करें। उसी तरह अगर एक आदमी अल्कोहल भी लेता है यानी शराब भी पीता है और स्मोक भी करता है, लेकिन वो आधा घंटा रेगुलर एक्सरसाइज करता है, तो वो उस आदमी से ज़्यादा जिएगा जो ना तो कभी ज़िंदगी में जिसने अल्कोहल ली है ना कभी स्मोक किया है। तो इतनी ज़्यादा इम्पोर्टेंस है हमारी लाइफ में फ़िज़िकल एक्टिविटी की। तो कोशिश करके आधा घंटा मिनिमम रोज़ाना अपनी लाइफ में एक्सरसाइज को टाइम दें। दोस्तों, हम क्या खाते हैं और कैसे खाते हैं इससे भी असर होता है हमारे स्पर्म काउंट और मोटिलिटी पे। बहुत सारी स्टडीज़ की गई जब लोगों की डाइट को शुगर कम की गई और कार्बोहाइड्रेट कम की गई और प्रोटीन बढ़ाया गया, फ्रूट्स एंड वेजिटेबल्स और ऐसे फूड की मात्रा बढ़ाई गई जो न्यूट्रिशियस हैं, जिनमें एंटीऑक्सीडेंट ज़्यादा है, तो उनके थ्री मंथ्स के बाद जब काउंट और मोटिलिटी चेक हुए तो बहुत ज़्यादा इम्प्रूवमेंट देखा गया। इसी तरह विटामिन डी की कमी भी सीमेन काउंट और मोटिलिटी दोनों को हार्म करती है। तो अगर आपका काउंट या मोटिलिटी कुछ भी कम है तो विटामिन डी लेवल्स चेक कराएं और इसके लिए बहुत सिंपल से सप्लीमेंट्स आते हैं विटामिन डी के, जो 60,000 इंटरनेशनल यूनिट्स विटामिन डी की होती हैं और उसको वीकली बेसिस पे आप फोर टू सिक्स वीक्स तक ले सकते हैं। हो सके तो दोबारा से भी चेक करा लें कि विटामिन डी एडिक्वेट हुआ है कि नहीं हुआ। क्या आपको पता है कि टेस्टिकल्स, या जिनको हमारे इंडियन लैंग्वेज में गोलियां भी बोलते हैं, जहाँ पे स्पर्म्स प्रोड्यूस होते हैं, उनको बॉडी से बाहर क्यों प्लेस किया गया है? इसका एक बहुत इंपॉर्टेंट कारण है। टेस्टिकल्स को या स्पर्म प्रोडक्शन के लिए 35 डिग्री टेम्परेचर चाहिए, जबकि हमारे ह्यूमन बॉडी का टेम्परेचर 37 डिग्री है, यानी 2 डिग्री लेस। तो ऐसा कोई भी कारण जिससे टेस्टिकल्स का टेम्परेचर बढ़ेगा वो स्पर्म्स के लिए हानिकारक है। अब ऐसा क्या-क्या हो सकता है? सबसे पहले ये जो बहुत ज़्यादा हगीज़ पहनाने का प्रचलन आजकल की जनरेशन में आया है, तो हगीज़ के अंदर जब बच्चा टॉयलेट करता है या पॉटी करता है तो हगीज़ के अंदर टेम्परेचर बिल्डअप हो जाता है और ये टेम्परेचर बिल्डअप होने से उसकी टेस्टिकल्स के लिए हार्मफुल है, जो कि आपको अभी नहीं पता चलेगा, पर जब ये बच्चा 15-20 साल का होगा और जब इसको एक्चुअली में स्पर्म्स की ज़रूरत है तो पता चलेगा कि स्पर्म काउंट बहुत कम है। तो मैं बहुत रेकमेंड करती हूँ उन लेडीज़ के लिए जो हगीज़ यूज़ करती हैं कि बहुत इमरजेंसी होने पर भी आप हगीज़ यूज़ करें। जितना हो सके पुराने ज़माने वाले लंगोट्स को वापस अपनी लाइफ में लेके आएँ। उसी तरह जो लोग बहुत मोटे हैं तो एब्डोमिनल फैट, हमें सबको पता है कि पोलर बियर बहुत मोटा होता है, इसमें फैट बहुत होता है और वो बहुत कंफर्टेबली आइस में भी रह सकता है। तो फैट हमारे को गर्मी देने में मदद करता है। तो जो लोग बहुत मोटे होते हैं उनका थाइस का फैट, उनका एब्डोमेन या पेट का फैट भी टेस्टिकल्स का टेम्परेचर बढ़ाने का काम करता है। उसी तरह बहुत सारे लोग लैपटॉप अपनी लैप पे रख के बैठते हैं और वो धीरे धीरे करके उसका टेम्परेचर बढ़ जाता है, जो बहुत हार्मफुल होने वाला है आपके स्पर्म प्रोडक्शन के लिए। एक और बहुत कॉमन चीज़ जो नई जनरेशन में चल रही है, जो पुराने टाइम में नहीं थी। It's this mobile, excessive mobile use, और स्पेशली इसको जब हम अपनी लोअर पैंट की पॉकेट में डालते हैं तो ये भी टेस्टिकल्स का टेम्परेचर बढ़ाने का काम करता है। बहुत ज़्यादा अगर आप सोना बात ले रहे हैं या गर्मी में ज़्यादा रहते हैं तो इससे भी टेस्टिकल्स का टेम्परेचर बढ़ता है। और बहुत ज़्यादा टाइट गारमेंट्स पहनने से या टाइट जीन्स पहनने से भी टेस्टिकल्स एब्डोमेन में पुश हो जाते हैं, जिसकी वजह से टेस्टिकल टेम्परेचर बढ़ जाता है। तो दोस्तों ध्यान रखें कि इन सब चीज़ों से आप कैसे बच सकते हैं। मोबाइल को कैरी करने के लिए एक हैंडबैग साइड पे रख लें ताकि वो बॉडी से दूर रहे। बहुत सारे लोग जैसे ही मैं बोलती हूँ कि टेस्टिकल्स के लिए हार्मफुल है, वो फटाफट निकाल के यहाँ रखने लगते हैं, तो ये आपके हार्ट के लिए भी अच्छा नहीं है। तो कोशिश करें इसको अपनी बॉडी से दूर ही रखें। दोस्तों मैं एक इनफर्टिलिटी स्पेशलिस्ट हूँ और एक जो सबसे इम्पॉर्टेंट कारण मैंने देखा है स्पर्म काउंट और मोटिलिटी के कम होने का, वो है स्ट्रेस। एक बहुत खूबसूरत सा एग्जाम्पल देना चाहती हूँ। कुछ साल पहले मेरे पास एक पेशेंट आया था, मैरिड फॉर टेन इयर्स, दस साल हो गए थे उसकी शादी को, और स्पर्म काउंट बहुत कम था। स्पर्म काउंट इतना कम था कि हमें आईवीएफ इक्सी के लिए जब उसको लेना था तो हमें पहले से ही कम से कम चार या पाँच बार उसके स्पर्म को फ्रीज करना पड़ा। यूजुअली एक सैंपल में मुश्किल से एक स्पर्म मिलता था। हमने उसका आईवीएफ किया, हमें लगभग दस अंडे मिले, लेकिन हमारे पास मुश्किल से पाँच या छः स्पर्म्स थे। तो हमने रेस्ट ऑफ the eggs को फ्रीज कर लिया और उनको फर्टिलाइज़ किया। बहुत अच्छी खुशनसीबी थी कि वो पहली बार में ही प्रेग्नेंट हो गई पेशेंट। वन ईयर के बाद जब वो डिलीवर हुई तो विद इन फोर फाइव मंथ्स वो फिर से प्रेग्नेंट होके आ गई। उस टाइम पे मैंने रियलाइज़ किया कि अब क्या डिफरेंट था। हमने जब उसी मेल का दोबारा से स्पर्म काउंट कराया तो वो क्वाइट गुड था। तो मैंने समझा उस समय कि इस समय उस मेल के मन में टेंशन नहीं थी, अपने बच्चे को देख के उसके मन में इतना हैप्पीनेस थी या ये स्ट्रेस नहीं था कि मेरे में स्पर्म्स नहीं हैं या ये प्रॉब्लम है। इसी तरह मैंने बहुत सारे केसेस देखे हैं जहां हम पहली बार आईवीएफ से बच्चा लेते हैं लेकिन सेकेंड प्रेगनेंसी स्पॉन्टेनियस हो जाती है। तो स्ट्रेस एक सबसे बड़ा कारण है स्पर्म काउंट और मोटिलिटी के कम होने का। इससे आपकी रिएक्टिव ऑक्सीडेटिव स्पीशीज़ भी बढ़ जाती हैं।
अब मैं अगर आपको स्ट्रेस को समझाऊं सिंपैथेटिक और पैरासिम्पैथेटिक नर्वस सिस्टम के हिसाब से, हमारी बॉडी में सिंपैथेटिक नर्वस सिस्टम है जिसका मेन काम है फाइट एंड फ्लाइट। यानी जब भगवान ने हमें ये सिस्टम दिया तो उनका ये पर्पस था कि जब ज़िंदगी में मुसीबत आए तो हम इमीडिएटली एक्शन ले पाएँ। जब हम जंगलों में रहते थे तो एकदम से शेर आ गया तो हमें पेड़ पे चढ़ना है या छुप के जाना है केव में या कुछ भी, तो उस समय पे हमारा सिंपैथेटिक नर्वस सिस्टम काम करता था, जिसके कंपोनेंट्स हैं एड्रीनलिन एंड नॉर एड्रीनलिन। लेकिन नॉर्मल कंडीशन में पैरासिम्पैथेटिक नर्वस सिस्टम, जिसका काम है बंदे को रिलैक्स, रेस्ट एंड डाइजेस्ट कराना। तो नॉर्मली हम लोग को हमेशा रिलैक्स्ड और कूल रहना चाहिए, लेकिन आज की जनरेशन में जो बहुत कॉमन प्रॉब्लम आ गई है कि हर वक्त हमारा सिंपैथेटिक नर्वस सिस्टम एक्टिव रहता है, यानी हम हमेशा रेडी रहते हैं, कभी कोई कुछ बोले तो लड़ने के लिए या एकदम से रिस्पॉन्ड, तो इसको बोलते हैं सिंपैथेटिक नर्वस सिस्टम। अब क्या हम कुछ ऐसा कर सकते हैं कि हम अपने पैरासिम्पैथेटिक नर्वस सिस्टम को एक्टिवेट करें? पैरासिम्पैथेटिक नर्वस सिस्टम की जब मैं बात करती हूँ तो हमारी बॉडी में एक टेंथ क्रेनियल नर्व है जिसको हम बोलते हैं वेगस, जिसका काम है rest and digest and relax. तो बहुत सारी टेक्निक्स हैं जिसकी वजह से हम अपनी वेगस को स्टिमुलेट कर सकते हैं। मैं आज कुछ आपके साथ शेयर भी करना चाहती हूँ। पहले तो ये कि आप जानें कैसे कि आपका most of the time sympathetic nervous system on रहता है, एक्टिव रहता है या पैरासिम्पैथेटिक ऑन रहता है। एक बहुत सिंपल सा टेस्ट है। आप आंख बंद करके अपने नोज़ के आगे एक हैंड रख लें और तीन बार सांस को बाहर छोड़ें, यानी ब्लो आउट करें, और चेक करें कि आपका राइट नोज़ से ज़्यादा ज़ोर की सांस आ रही है या लेफ़्ट नोज़ से ज़्यादा ज़ोर की सांस आ रही है। अगर मोस्ट ऑफ द टाइम आपका राइट नोज़ ज़्यादा एक्टिव रहता है तो इसका मतलब आपका सिंपैथेटिक नर्वस सिस्टम ज़्यादा ऑन रहता है, और अगर आपका most of the time left active रहता है तो मतलब आपका पैरासिम्पैथेटिक या आपका हैप्पी मोड ज़्यादा ऑन है। तो अगर आपका राइट नॉस्ट्रल भी most of the time activated रहता है तो भी आप सोच समझ के, विचार करके दूसरे मोड में आ सकते हैं। तो दोस्तों, कुछ टेक्निक्स ऐसी जिससे हम अपने वेगस को स्टिमुलेट कर सकते हैं। इसमें गाना और गुनगुनाना एक है। तो दोस्तों, बहुत इम्पॉर्टेंट है कि अगर आप अच्छा नहीं भी गाते तो भी bring back the bathroom singer in you. आप गुनगुनाएं, आप गाएं और उसके बाद आप चेक करें कि क्या आपका पैरासिम्पैथेटिक एक्टिवेट हुआ है कि नहीं। उसी तरह हंसने से और मुस्कुराने से भी हमारी वेगस स्टिमुलेट होती है। तो दोस्तों, क्या कुछ खाना खाने से भी वेगस स्टिमुलेट होती है? यस। ये जो वेगस नर्व है ये हमारे हेड से हमारे इंटेस्टाइन तक जा रही है। कुछ फूड ऐसे हैं जिनको मैं हैप्पी फूड भी बोलती हूँ, जैसे फूड जिसमें ओमेगा थ्री फैटी एसिड ज़्यादा होते हैं, जैसे कि अखरोट, नॉनवेज खाने वालों के लिए सैलमन हो गया, कोकोनट या जिसको नारियल बोलते हैं, बनाना खाने से हमारी वेगस स्टिमुलेट होती है, सीड्स खाने से हमारी वेगस स्टिमुलेट होती है, और ग्रीन लीफी वेजिटेबल्स, सीड्स यानी flax seeds, watermelon, muskmelon seeds, इसका मिक्सचर आता है, तो ये भी आप अपनी डाइट में एक चम्मच ज़रूर लें। तो बहुत सारे ऐसे और भी फूड हैं या खाने की चीज़ें हैं जिनसे हमारे हैप्पी हार्मोन सेक्रीट होते हैं। इसमें से एक दही भी है, या ऐसे फूड जो हमारे प्रोबायोटिक हैं या जो हमारे इंटेस्टाइन के लिए फ्रेंड हैं, तो ये भी अपनी डाइट में आप इनकलकेट ज़रूर करें। इसके अलावा कोल्ड शावर्स लेने से यानी ठंडे पानी से नहाने से आपकी वेगस नर्व स्टिमुलेट होती है, तो ये भी आप ट्राई करके देख सकते हैं। एक स्पेशल टाइप की ब्रीदिंग जिसको मैं बोलती हूँ कि वेगस स्टिमुलेटिंग ब्रीदिंग। एक आप ऐसा समझें कि एक मैं स्क्वायर बना रही हूँ, तो वन टू थ्री फोर में आपने सांस अंदर लेनी है, टू थ्री फोर में सांस रोकनी है, टू थ्री फोर एक्सहेल यानी सांस बाहर, टू थ्री फोर रोकें। तो ऐसी ब्रीदिंग करने से भी हमारी वेगस स्टिमुलेट हो जाती है। ये कुछ कुछ उज्जयी प्राणायाम की ही कॉपी है, या फिर आप सिंपली उज्जयी प्राणायाम भी कर सकते हैं। बहुत सारे लोगों का एक ये भी क्वेश्चन होता है कि वेरिकोसील, या जिसमें आप ये समझें कि टेस्टिकल्स के अराउंड आपके वेन्स के गुच्छे आ जाते हैं, ग्रेड होती है ग्रेड वन, ग्रेड टू या ग्रेड थ्री, तो वो क्या हार्मफुल है? तो हाँ, जैसे वेन्स अगर वहाँ पे बहुत ज़्यादा डायलेटेड या बहुत ज़्यादा प्रोमिनेंट हो जाएंगी, तो उससे भी टेस्टिकुलर टेम्परेचर बढ़ने के चांसेस हैं, जिसकी वजह से स्पर्म काउंट और मोटिलिटी दोनों को नुकसान हो सकता है। बहुत सारे केसेस में ऑपरेशन भी सजेस्टेड है, जिसकी वजह से ये ठीक भी हो जाती है प्रॉब्लम। एक और रिकमेंडेशन मेरे उन लोगों के लिए जिनको ये प्रॉब्लम है कि उनका काउंट या मोटिलिटी बहुत अच्छी नहीं है, तो आप सीमेन काउंट और मोटिलिटी के साथ साथ एक कल्चर टेस्ट भी कराएं। अगर कल्चर पॉजिटिव आता है तो जो भी एंटीबायोटिक सेंसिटिविटी आती है आप उसको ज़रूर लें। यूजुअली मेल यूरिनरी ट्रैक्ट थोड़ा सा लॉन्गर और एकदम स्ट्रेट नहीं होता, तो एंटीबायोटिक कोर्स 14 टू 21 डेज़ की भी ज़रूरत पड़ सकती है। एक और वायरस HSV virus बहुत कॉमनली उन लोगों में पाया गया है जिनके या तो स्पर्म्स में दिक्कत है या जिनकी वाइफ्स का बारी बारी अबॉर्शन होता है। तो एक HSV भी अपने ब्लड में टेस्ट कराएं, अगर ये पॉजिटिव आता है तो इसका ट्रीटमेंट भी लेना ज़रूरी है। अब मैं उन लोगों के लिए बात करूंगी जो अपना स्पर्म काउंट कराने जाते हैं और उनको पता चलता है कि काउंट नील है, तो क्या करना चाहिए। दोस्तों, यहाँ से हमारे हार्मोन सेक्रीट होते हैं जिसको हम हाइपोथैलेमस और पिट्यूटरी बोलते हैं। ये गोनाडोट्रोफिन्स रिलीज़ करते हैं जिनका नाम है FSH और LH। अब ये टेस्टिकल्स में जाके दो काम करते हैं, नंबर वन स्पर्म प्रोडक्शन और नंबर टू टेस्टोस्टेरॉन प्रोडक्शन। तो अगर आप अपना FSH test कराते हैं और FSH लो रेंज में आता है, यानी वन से कम आता है, तो इसका मतलब प्रॉब्लम हाइपोथैलेमस या पिट्यूटरी के साथ है। ये प्रॉब्लम बहुत इजीली करेक्टेबल है। कुछ इंजेक्शन्स आते हैं जिनमें पहले तीन महीने हमें HCG के सप्लीमेंट्स लेने होते हैं और फिर तीन महीने हमें HMG के सप्लीमेंट्स लेने होते हैं, ताकि जो हार्मोन्स यहाँ से रिलीज़ होने थे वो हमने बाहर से दे दिया और वो टेस्टिकल्स पे एक्ट करके ना केवल स्पर्म प्रोडक्शन में मदद करेंगे बट टेस्टोस्टेरॉन भी प्रोड्यूस कराएंगे। नंबर टू, अगर प्रॉब्लम आपकी टेस्टीज़ के साथ है, यानी आपकी टेस्टीज़ ने काम करना बंद कर दिया है, तो no form of treatment will help. लेकिन आपको कैसे पता चलेगा कि टेस्टीज़ काम कर रही हैं कि नहीं?
तो वही हार्मोन सीरम एफएसएच अगर आप टेस्ट कराएंगे और अगर सीरम एफएसएच बहुत हाई रेंज में आता है, यूजुअली 15 से ज़्यादा को हम हाई बोलते हैं, तो इसका मतलब आप कुछ भी फॉर्म ऑफ ट्रीटमेंट लेंगे तो आपको फ़ायदा नहीं होगा, आपको डोनर स्पर्म की ही ज़रूरत है बच्चा लेने के लिए। लेकिन इसके विरुद्ध अगर आप दो टेस्ट चेक कराते हैं, सीरम एफएसएच और टेस्टोस्टेरॉन, और अगर दोनों नॉर्मल आते हैं तो इसका मतलब आपका हाइपोथैलेमस और पिट्यूटरी भी काम कर रहा है और आपकी टेस्टीज भी काम कर रही हैं, लेकिन किसी ब्लॉकेज की वजह से आपके स्पर्म्स बाहर नहीं दिख रहे। तो ऐसे केसेस में आईवीएफ, इक्सी, पिज़्ज़ा और टीज़ा की मदद से आप अपना ही बच्चा ले सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो दोस्तों, जब भी आपको ये पता चले कि स्पर्म काउंट निल है तो रादर देन आप एक टेस्टिकुलर बायोप्सी कराएं, आप सिंपल मेल फर्टिलिटी प्रोफाइल कराएं और उसमें दो चीज़ों पे बहुत ज़्यादा आपको ध्यान देने की ज़रूरत है। Number one serum FSH, number two serum testosterone. अगर दोनों नॉर्मल हैं तो मतलब ब्लॉकेज है, आपको आईवीएफ की ज़रूरत है, इक्सी की ज़रूरत है। नंबर टू, अगर हार्मोन एफएसएच बहुत कम है तो मतलब कुछ इंजेक्शंस के सप्लीमेंट से आप अपने स्पर्म्स प्रोड्यूस कर सकते हैं। नंबर थ्री, अगर एफएसएच बहुत ज़्यादा है तो मतलब टेस्टिकुलर फेलियर है, आपको स्पर्म डोनेशन की ज़रूरत पड़ेगी। मैं एक बहुत कॉमन प्रॉब्लम इन दिनों में देख रही हूँ कि जो लोग बहुत रेगुलरली जिम भी करते हैं, फिट हैं, यंग मेल्स हैं, उनमें नील काउंट आ रहा है। जब हम कारण पता करते हैं तो पता चलता है कि जिम में लेने वाले सप्लीमेंट्स, हालांकि वो आपको ये कहते हैं कि इसमें ओनली प्रोटीन है या हाई क्वालिटी प्रोटीन है, लेकिन उसमें टेस्टोस्टेरॉन होता है जो आपको बॉडी बिल्डिंग में हेल्प करता है। लेकिन ये टेस्टोस्टेरॉन आपके हाइपोथैलेमस और पिट्यूटरी पे जाके उसको ये कहेगा कि इनफ टेस्टोस्टेरॉन is there, तो आप मत सेक्रीट करें। ऐसी कंडीशन में जब आप अपना सीरम एफएसएच चेक कराएंगे तो वो बहुत लो रेंज में आएगा, यूजुअली एक या दो से कम। तो ऐसे में इम्पॉर्टेंट है कि जो मर्जी आप सप्लीमेंट ले रहे थे प्लीज़ उनको इमीडिएटली रोकें, दो तीन महीने का टाइम दें और आपको कुछ ट्रीटमेंट भी लेना पड़ेगा, कुछ इंजेक्शन्स लेने पड़ेंगे। First three months H C G, next three months H M G. So I think this is what I want to tell. Thank you so much for watching. नमस्कार।